Hello everyone, welcome to Harshita Mehndi space. Day 21 में आपका फिर से स्वागत है थर्टी डे mehndi वीडियो की सीरीज़ में। तो फ्लावर्स तो हमने बहुत सारे बना लिए, आज हम लोग बनाएंगे काली नागिन के जैसे जुल्फ़े काली काली। मतलब कि आज हम लोग रियल वाली जो चोटी होती है बन, वो बनाना सीखेंगे। तो चलिए हमारे साथ बने रहिए और देखिए कि हम लोग जो थ्री डी लुक यानी कि जो रियल वाली चोटी है, जो रियल दिखने वाली चोटी है, वो कैसे बनाएंगे। एकदम काली नागिन के जैसे हमारी जुल्फ़ें भी काली काली लगेंगी आपको। तो चलिए हमारे साथ बने रहिए। इस वीडियो में मैं आपका ज़्यादा समय नहीं लूँगी। और तो जो चोटी की जो आउटलाइन है वो तो मैंने ड्रॉ कर ली, आपने देखा भी होगा कि जिग जैग पहले हमने ले लिया, उसके बाद हमने इसकी आउटलाइन करी और अब जो है हम इसे शेड देकर एकदम रियल वाली चोटी बनाने वाले हैं। तो आप कहना कि हाँ एकदम रियल वाली चोटी है। तो देखो सारा पोर्शन तो कंप्लीट हो गया है, तो शेडिंग वाले पोर्शन को अच्छे से देखना और अच्छे से शेड करना, तभी ये आपकी जो चोटी है एकदम काली काली लंबी लंबी और रियल वाली दिखेगी। अगर आप इसकी शेडिंग अच्छी नहीं करोगे तो आपकी चोटी काली काली और लंबी लंबी तो बिल्कुल भी नहीं दिखेगी। तो शेडिंग बेहतर तरीके से करना और अच्छे से, आराम से, शांति से, सुकून से, पूरे पेशेंस के साथ करना, क्योंकि सब्र है तो सब है, सब्र का फल मीठा होता है। तो चलिए हमारे सब्र का फल देखते हैं, मीठा तो नहीं होगा बट खूबसूरत ज़रूर होगा। तो हम लोग चलिए, चोटी तो हमारी कंप्लीट हो गई है। अब थोड़ा सा उसमें रबर बैंड डाल के नीचे का जो पोर्शन होता है खुला पोर्शन, वो भी कर देते हैं। तो ये पोर्शन भी हमारा अब जो है हो गया है। अब जो है रबर बैंड, अब थोड़ी सी जो है इसकी लाइंस को जो हमने थोड़ा लाइट लिया था, अब इसको हम लोग थोड़ा सा डार्क करते हैं, है ना। तो अब इसकी जो आउटर लाइन है उसको हम लोग थोड़ा सा डार्क करते हैं और इसको और जो हमारी चोटी है उसको और खूबसूरत बन बनाते हैं, एकदम नागिन के जैसे बल खाती हुई। तो हमारी चोटी जो है अब वो कंप्लीट हो चुकी है। तो this is our final. So this is our final look of Kali Nagin के जैसे जुल्फ़े काली काली। So thanks for the watching.